मित्रों राधे राधे, कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सबका कल्याण करेंगी। मित्रों, govardhan puja 2021 में कब है, जानिए पूजा करने की विधि व शुभ मुहूर्त क्या है, इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन ये सब जानने से पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, govardhan puja हर वर्ष कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि के दिन मनाया जाता है। इस पर्व पर गोवर्धन और गाय माता की पूजा अर्चना करने की परंपरा है। इस त्योहार पर गाय के गोबर से गोवर्धन पर्वत का चित्र बनाकर गोवर्धन भगवान की पूजा की जाती है। govardhan puja दिवाली के दूसरे दिन मनाया जाता है। हिंदू मान्यता के अनुसार इस दिन govardhan puja का बड़ा महत्व है। वेदों में इस दिन वरुण, इंद्र, अग्नि आदि देवताओं की पूजा करने का विधान है। इस दिन गोवर्धन पर्वत, गोधन यानी गाय और भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने का विशेष महत्व माना जाता है। govardhan puja के मौके पर मंदिरों में अन्नकूट का आयोजन किया जाता है। अन्नकूट यानी कई प्रकार के अन्न का मिश्रण, जिसे भोग के रूप में भगवान श्री कृष्ण को चढ़ाया जाता है। कुछ स्थानों पर विशेष रूप से बाजरे की खिचड़ी बनाई जाती है, साथ ही तेल की पूड़ी आदि बनाने की परंपरा है। अन्नकूट के साथ साथ दूध से बनी मिठाई और स्वादिष्ट पकवान भोग में चढ़ाए जाते हैं। पूजन करने के बाद इन पकवानों को प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। बहुत से मंदिरों में अन्नकूट का उत्सव के दौरान जगराता किया जाता है और भगवान श्री कृष्ण की आराधना करके उनसे खुशहाल जीवन की कामना की जाती है। govardhan puja के दिन गोबर से गोवर्धन बनाकर उसे फूलों से सजाया जाता है। govardhan puja सुबह या शाम के समय की जाती है। पूजन करने के दौरान गोवर्धन पर धूप, दीप, नैवेद्य, जल, फल आदि चढ़ाए जाते हैं। इसी दिन गाय, बैल और कृषि काम में आने वाले पशुओं की पूजा की जाती है। गोवर्धन जी गोबर से लेटे हुए पुरुष के रूप में बनाए जाते हैं। नाभि के स्थान पर एक मिट्टी का दीपक रखकर दिया जलाया जाता है।
इस दीपक में दूध, दही, गंगा जल, शहद, बतासे आदि पूजा करते समय डाल दिए जाते हैं और बाद में प्रसाद के रूप में बांट दिए जाते हैं। पूजा करने के बाद गोवर्धन जी की सात परिक्रमाएं लगाते हुए उनकी जय बोली जाती है। परिक्रमा के वक्त हाथ में लोटे से जल गिराते हुए और जौ बोते हुए परिक्रमा पूरी की जाती है। गोवर्धन गिरी भगवान के रूप में मनाए जाते हैं और इस दिन उनकी पूजा घर घर में करने से धन, संतान और गौ रस की वृद्धि होती है। मित्रों, वर्ष 2021 में गोवर्धन पूजा 5 नवंबर दिन शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा। govardhan puja प्रातः काल का शुभ मुहूर्त है छः बजकर पैंतीस मिनट अड़तीस सेकेंड से आठ बजकर सैंतालीस मिनट बारह सेकेंड तक, यानी प्रातः काल पूजा करने की कुल अवधि है दो घंटे ग्यारह मिनट। और govardhan puja सायंकाल का मुहूर्त है पंद्रह बजकर इक्कीस मिनट तिरपन सेकेंड से सत्रह बजकर तैंतीस मिनट सत्ताईस सेकेंड तक है, यानी शाम का पूजा करने की कुल अवधि है दो घंटे ग्यारह मिनट।